नमस्कार भाइयों, आप सभी का स्वागत है Fantasy Zone में। सो भाई आईपीएल बहुत नज़दीक आके पहुंच चुका है और ज़्यादा दिन नहीं है। तो भाई यहाँ पे आईपीएल में अगर आप ज़बरदस्त विनिंग करना चाहते हो, प्रॉफिट में जाना चाहते हो, तो भाई आपको कुछ चीज़ों को ध्यान में ज़रूर रखना है, नहीं तो आप आईपीएल में बहुत बड़ा नुकसान में भी जा सकते हो। इसका रीज़न मैं आपको बता दूं कि भाई आईपीएल अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि आईपीएल में हम आसानी से जीत जाएंगे तो आप बहुत बड़ा गलतफहमी में हो। भाई ये बात आपको कोई नहीं बताएगा, मैं बता रहा हूँ उसका रीजन। रीजन भाई ये है कि भाई आईपीएल में जो मैच होता है लगभग 80% लोग मैच को देखते हैं। फैंटेसी जो खेलते हैं लगभग 80, 85, 80% लोग मैच को देखते हैं। सो भाई प्लेयर्स के बारे में, पिच रिपोर्ट के बारे में सारे के सारे नॉलेज होता है भाई। तो यहाँ पे आपको बहुत बड़ा कंपटीशन देखने को मिल जाएगा, इसीलिए आपको इन्वेस्टमेंट का स्ट्रेटेजी के ऊपर ध्यान देना है और कुछ ट्रिक्स और टिप्स फॉलो ज़रूर करना है भाई। और साथ में एक प्लस पॉइंट ये भी है कि आईपीएल में आपको आपका ओपोनेंट, ऐसे बहुत सारे ओपोनेंट आपको मिल जाएंगे जो कि नया एंट्री लिया है फैंटेसी में। सो भाई दोनों मिला के ओवरऑल आपको बहुत बड़ा एक कंपटीशन देखने को मिल जाएगा और आपका प्लस पॉइंट रहेगा नए जो यूजर्स है वो। तो भाई सारे चीज़ों को ध्यान में रखना है और यहाँ पे अंधाधुंध टीम नहीं बनाना है, अंधाधुंध इन्वेस्टमेंट भी नहीं करना है। अगर आप मेरे बात के साथ सहमत होते हो तो इस वीडियो को ज़रूर देखो, क्योंकि भाई आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसे ज़बरदस्त Investment strategy जो मैं बिग बैश, पीएसएल दोनों में अप्लाई कर चुका हूँ और मुझे बहुत ही बढ़िया रिस्पॉन्स मिला है। तो भाई इन्वेस्टमेंट का स्ट्रेटेजी सबसे इम्पोर्टेंट होगा इस आईपीएल में, और मैं आपको बारी बारी के से समझाऊंगा कि किस तरह से आपको इन्वेस्टमेंट करना है और इन्वेस्टमेंट के साथ एक बैकअप भी रखना है। भाई आप टीम बनाते हो रिस्की टीम, रिस्की टीम बनाने से आप डरते हो, लेकिन भाई अपना जो इन्वेस्ट है वो रिस्क के साथ छोड़ देते हो, जो कि नहीं होना चाहिए। आप इन्वेस्टमेंट के साथ एक बैकअप रखो भाई। फैंटेसी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि रिस्की प्लेटफॉर्म है, आप जानते हो, मुझे बोलने का ज़रूरत नहीं है। और भाई यहाँ एक बात है, जहाँ जहाँ रिस्क है, जा, जो जो प्लेटफॉर्म है, सिर्फ फैंटेसी नहीं है, जहाँ जहाँ रिस्क है भाई वहाँ वहाँ बैकअप नाम का कोई भी चीज़ होता है। सो भाई इन्वेस्टमेंट के साथ आपका बैकअप भी होना चाहिए। टीम आप रिस्क बनाओ, क्योंकि अगर आप ग्रैंड लीग खेलते हो तो ग्रैंड लीग में आप रिस्क के सिवा आप विनिंग नहीं कर सकते हो। हाँ, विनिंग जोन में तो आप रहोगे, लेकिन टॉप टेन, टॉप हंड्रेड तक भी आप पहुंच नहीं पाओगे। अगर आपका मानना यह है कि नहीं भाई मैं सेफ की टीम के साथ ही ग्रैंड लीग विन कर सकता हूं, तो भाई हाथ जोड़ के बोलता हूं ये वीडियो आपके लिए नहीं है। और सबसे इंपॉर्टेंट दो चीज़ को ध्यान रखना है, एक है भाई जो कि है पेड टीम और प्राइम टीम। भाई पेड टीम और प्राइम टीम से आप बहुत दूर रहिएगा। अगर सच में आप विनिंग में मतलब प्रॉफिट में रहना चाहते हो तो आईपीएल में, ठीक है, मतलब प्राइम से लेकर प्राइम लेने से बेहतर होगा आप तुक्के पे टीम बना लो, तुक्के पे टीम बना के आप लगा दो, एंट्री एंट्री करवा दो, कम से कम आपका नॉलेज थोड़ा सा भी मतलब गेन होगा, ठीक है। लेकिन आप जब प्राइम लोगे यहाँ पे आपको मतलब दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हो जाओगे आप, और आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी हाई होगा कि भाई नहीं आज तो प्राइम लिया है मतलब विनिंग तो करने वाला ही हूँ, करोगे हाई इन्वेस्ट जाओगे लॉस में। तो भाई सबसे पहले हाथ जोड़ के विनती है भाई, आप प्राइम से बहुत दूर रहिएगा। और हाँ भाई सा, साथ में एक बात बता दूं, जो बहुत सारे यूट्यूबर हैं भाई जो कि भाई आपको मेहनत के दम पे आपको जिताना चाहते हैं, फ्री में आपको टीम प्रोवाइड करवाता है, आपको सच में वो जिताना चाहते हैं, वो कोई भी हो, चाहे मैं भी हूँ, कोई दूसरा बंदा भी हो सकता है, उनको भाई आप सपोर्ट ज़रूर कर देना, ठीक है। तो भाई यहाँ पे देखो, और दूसरी चीज़ है भाई यहाँ पे Investment strategy जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको फॉलो करना ही है भाई इस आईपीएल में। मैं बिग बैश से लेकर आईपीएल पीएसएल तक मैं कर चुका हूँ, और ये जो टिप्स है मतलब ये जो स्ट्रेटेजी है आप सिर्फ इस आईपीएल तक आप फॉलो करके देखिए, अगर आपका लॉस होता है तो भाई comment में ज़रूर बोलना, ठीक है। तो देखो यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। और हाँ भाई यहाँ पे पीएसएल में हमारा जो ग्रैंड लीग विन हुआ है, ग्रैंड लीग में चार ग्रैंड लीग विन किया है पीएसएल में, मतलब एक ही मैच में तीन कॉन्टेस्ट विन किया है हमने और एक मैच में एक, मतलब टोटल चार ग्रैंड लीग पीएसएल में विन हुआ है। वो वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा लिंक, आप देख लेना। और ट्रिक्स क्या यूज़ किया था मैंने, कौन सी ट्रिक्स ऐसे थे जो कि मैं विन किया था, ठीक है। तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ये वीडियो देखने के बाद आप वो वीडियो भी देख सकते हो। और हमारे चैनल पे नए विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा और हमारे Teligram पे भी ज्वाइन हो जाइएगा। Teligram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट comment में मिल जाएगा, ठीक है भाई। तो भाई देखो यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं और इन्वेस्टमेंट का जो स्ट्रेटेजी है आपको बारी बारी के से समझा देता हूँ मैं, ठीक है। मैं जो इन्वेस्टमेंट करता हूँ वो जो स्ट्रेटेजी है, ठीक है। अगर आप हमारे फैमिली का हिस्सा हो तो आप आपको पता है कि मैं यहाँ पे ग्रैंड लीग का छः टीम देता हूँ भाई, जीएल का छः टीम, ठीक है। जीएल का छः टीम मैं हमेशा प्रोवाइड करवाता हूँ Teligram चैनल में, और एक स्मॉल लीग का टीम भी साथ में देता हूँ। इसका रीजन क्या है, आपने देखा होगा बिग बैश से मैं स्टार्ट किया हूँ स्मॉल लीग देना, पहले मैं ग्रैंड लीग का टीम देता था। इसका रीजन क्या है भाई, इसका रीजन मेरा ये है भाई, ग्रैंड लीग तो है, स्मॉल लीग मेरा बैकअप के रूप में काम करता है। कैसे आप देखो, यहाँ पे ग्रैंड लीग में मैं मानो मैं छः टीमों में दो सौ रुपये इन्वेस्ट किया, 200 इन्वेस्ट किया, ठीक है भाई। तो अगर यहाँ पे 200 इन्वेस्ट किया तो मैं स्मॉल लीग का टीम से मतलब वो कॉन्टेस्ट चुनूंगा जहाँ पे विनिंग का जो अमाउंट है वो 200 तक आ जाए। जैसे कि एग्जांपल के लिए मैं अगर गलत ना हो तो 77 का जो कॉन्टेस्ट है वहाँ पे विनिंग हो विनिंग अमाउंट 200 है। तो मान लीजिए मैं यहाँ पे स्मॉल लीग में इन्वेस्ट करता हूँ 77, तो टोटल आज के मैच में मेरा इन्वेस्ट हुआ है दो सौ सतहत्तर रुपये, ठीक है। और एक बात बता दूं, यहाँ पे ग्रैंड लीग का टीम मेरा होता है रिस्की, ठीक है भाई। यहाँ पे ग्रैंड लीग का टीम होता है मेरा रिस्की और स्मॉल लीग का टीम होता है सेफ, ठीक है भाई। स्मॉल लीग का टीम होता है सेफ। अब देखो यहाँ पे अगर रिस्की प्लेयर परफॉर्म कर गए, मतलब परफॉर्म कर गए तो यहाँ पे ग्रैंड लीग का टीम रैंक कर मतलब रैंक करता है, ठीक है। तो ग्रैंड लीग का टीम रैंक करता है तो यहाँ पे 200 में से कम से कम 300, कम से कम 300 में आ जाएगा, और ज़्यादा भी हो सकता है। नंबर 10 पे पहुंचा पहुंचता है, 2 पे पहुंचता है तो बहुत बढ़िया है, ठीक है। मैं कम कम ही एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है। तो अगर यहाँ पे मतलब रिस्की प्लेयर परफॉर्म कर गए तो, अगर यहाँ पे मानो रिस्की प्लेयर फ्लॉप गया, रिस्की प्लेयर फ्लॉप गया, मेरा ग्रैंड लीग फ्लॉप गया, तो 200 लगाए थे हमने, 200 यहाँ पे डाउन में गए। और ग्रैंड लीग में ऐसा तो बिल्कुल नहीं होता कि सारे टीम विनिंग जोन से बाहर हो जाता है। तीन टीम लगाते हो, छः टीमों में से कम से कम हाई रिस्क की टीम बनाओ तो भी आपका दो तीन टीम तो ऐसा होगा कि विनिंग जोन में रहेगा। तो देखो स्मॉल यहाँ पे रिस्की प्लेयर परफॉर्म नहीं करा, यहाँ पे तो कौन परफॉर्म कौन कर रहा है, सेफ प्लेयर कर रहा है। परफॉर्म तो कोई कर रहा है भाई मैच में, या रिस्की या सेफ प्लेयर। तो यहाँ पे सेफ प्लेयर कर रहा है तो मेरा स्मॉल लीग का टीम रैंक करेगा। यहाँ पे मेरा सतहत्तर रुपये से मेरा मेरा दो सौ रुपये आ जा रहा है। तो ये होता है बैकअप बाय इन्वेस्टमेंट के लिए। ये यहाँ पे 200 इन्वेस्ट मैंने किया था, यहाँ पे फ्लॉप गया मैं, यहाँ पे मेरा 200 आ गया। और भाइयों 10 मैच में सात मैच ऐसा, तीन मैच ऐसा जाता है जहाँ पे दोनों में फ्लॉप होता है, दोनों में लॉस होता है। और 10 में से तीन मैच ऐसा भी जाता है कि दोनों में प्रॉफिट होता है। सो भाई मैं आपको बोल दे रहा हूँ, अगर आप स्मॉल लीग खेलते हो तो आप बैकअप के रूप में आप ग्रैंड लीग में भी चार पांच टीम लगा के रखना। भाई आप साल भर में स्मॉल लीग में जितना लॉस हुआ है आपका, एक दिन ग्रैंड लीग का एक टीम रैंक कर जाने से आपका सारा लॉस प्रो, मतलब प्रॉफिट में कन्वर्ट हो जाएगा भाई।
और यहाँ पे देखो ग्रैंड लीग में अगर आप ग्रैंड लीग में फोकस कर रहे हो तो कम से कम मतलब यहाँ पे टोटल इन्वेस्ट जितना कर रहे हो, यहाँ पे विनिंग अमाउंट देख के यहाँ पे एंट्री फीस जितना भी हो आप एक कॉन्टेस्ट लगा के रखना स्मॉल लीग में, ताकि इनका बैकअप के रूप में काम करे। तो आपका यहाँ पे मतलब लॉस होने का चांस 99% कम है। ये जो ट्रिक्स है मैं बिग बैश से लेकर पीएसएल तक अपना चुका हूँ और मुझे इसका बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिला है भाई, ठीक है। तो आप मैं वैसे ही करता हूँ, छः टीम ग्रैंड लीग का देता हूँ और एक टीम एक टीम स्मॉल लीग का देता हूँ। आपके साथ पास इन्वेस्टमेंट का बैकअप होना चाहिए और टीम आप रिस्की लगाओ भाई, कोई बात नहीं है। आप देखो ग्रैंड लीग में रिस्की टीम के सिवा आप कुछ नहीं कर पाओगे, ठीक है। एक बार एक एग्जांपल के साथ मैं बता देता हूँ, जैसे कि अब मैं मानो ग्रैंड लीग में मैं 500 इन्वेस्ट हुआ है, यहाँ पे विनिंग विनिंग अमाउंट 500 होना चाहिए, ऐसा कॉन्टेस्ट आप चुनो, ठीक है। यहाँ पे आप एक एक सौ पचास भी हो सकता है, ठीक है, जैसे कि 500 आ जाए। यहाँ पे आपको दो सौ दो सौ पचास भी हो सकता है, जो कि आपका विनिंग अमाउंट 500 है, ठीक है। दो मेंबर खेलो, तीन मेंबर खेलो, चार मेंबर खेलो, जो भी खेलो भाई, आपका विनिंग अमाउंट 500 होना चाहिए यहाँ पे जो आपने इन्वेस्ट किया, ठीक है। जहाँ अब अगर यहाँ पे अगर आपका लॉस होता है तो वहाँ से बैकअप, और यहाँ पे रिस्की प्लेयर रखना है भाई, ग्रैंड लीग में रिस्की प्लेयर रखना है। अगर आप दोनों तरफ से यहाँ पे देखो सेफ सेफ करके जाते हो तो दोनों फ्लॉप में जाएगा, तो दोनों फ्लॉप में जाएगा, अगर विनिंग होगा तो दोनों के साथ होगा। आपको समझ में आया? ये चीज़ को भी आपको ध्यान में रखना है, ग्रैंड लीग में रिस्की रखना है और स्मॉल लीग में आप सेफ जाना है भाई, ठीक है। ये दोनों चीज़ अगर सही नहीं रखोगे तो आपका ये स्ट्रेटेजी काम नहीं करेगा। I hope भाई ये जो स्ट्रेटेजी है आपको पसंद आया होगा और आपके लिए बहुत असरदार होने वाला है इस आईपीएल में। ये स्ट्रेटेजी के साथ आप इस आईपीएल तक आप चल के देखिए, आपको बहुत प्रॉफिट होने वाला है। सो भाई अगर ये स्ट्रेटेजी आपको पसंद आया होगा तो आप एक वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और comment में बताइएगा कि आपको स्ट्रेटेजी कैसा लगा है। तो भाई मिलते हैं अगले एक और ज़बरदस्त वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुद का ख्याल जरूर रखिएगा। Good bye.